How to fix Android apps not working on background problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों, यदि आपका जो एप्लीकेशन से आपके एंड्रॉयड फ़ोन पर जो कि बैकग्राउंड पे काम नहीं कर रहा है, तो कैसे आप इस प्रॉब्लम को यहाँ पर फिक्स कर सकते हैं, आज के इस वीडियो पर मैं आपको इसी के रिगार्डिंग पर सॉल्यूशन बताने वाला हूँ। तो दोस्तों, यहाँ पर होता क्या है कि हम जब भी एप्लीकेशन को यूज़ करते हैं तो दोस्तों एप्लीकेशन चल जाता है हमारे इंटरनेट कनेक्शन पर, लेकिन दोस्तों हम जब भी उस एप्लीकेशन से जो है बाहर में आ जाते हैं तब दोस्तों यहाँ पर हमारा जो एप्लीकेशन है बिल्कुल काम करना बंद कर देता है। ठीक है, एप्लीकेशन बिल्कुल दोस्तों काम नहीं करते और बैकग्राउंड पे आ, आपको कोई भी मैसेज भी शो नहीं करेगा, कोई मैसेज आ जाते हैं तब भी। और दोस्तों आपका बैक आपका जो एप्लीकेशन रहते हैं वो पूरा बैकग्राउंड पे ऑफ ही हो जाते हैं। ठीक है, तो कैसे आप जो है इस प्रॉब्लम को यहाँ पर फिक्स कर सकते हैं, आज के इस वीडियो पर मैं आपको इसी के रिगार्डिंग पर सॉल्यूशन बताने वाला हूँ। वीडियो को अंत तक देखें, सॉल्यूशन को फॉलो करें, प्रॉब्लम आपका डेफिनेटली सॉल्व हो जाएगा। और दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले जाके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी क्लिक जरूर कर दीजिएगा। यदि आप ऑनलाइन से पैसा कमाना चाहते हैं तो उसके लिए हमने वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक दे रखा है और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो दोस्तों आपको जो है प्ले स्टोर पे जाके उस एप्लीकेशन को अपडेट करना होगा जो एप्लीकेशन आपके बैकग्राउंड पे नहीं चल रहा है। ठीक है, उस एप्लीकेशन को जाके यहाँ पर अपडेट कर देना होगा। मुझे पता नहीं कि कौन सा एप्लीकेशन आपका नहीं चल रहा है, कोई भी एप्लीकेशन हो सकती है, यहाँ पर प्ले स्टोर हो सकते हैं, इंस्टाग्राम, Facebook, नेटफ्लिक्स, ठीक है, व्हाट्सएप या तो फिर आ, कुछ भी हो सकते हैं यहाँ पर। तो बस दोस्तों जाके एक बार अपडेट कर दीजिए। उसके बाद दोस्तों आपको सेटिंग पर जाना है। सेटिंग पर जाके दोस्तों आपको यहाँ पर आ, नीचे स्क्रॉल डाउन करके ऐप्स को क्लिक कर देना है। उसके बाद मैनेज ऐप पर जाइए, मैनेज ऐप, इंस्टॉल ऐप या तो फिर ऐप मैनेजर करके आपको ऑप्शन मिल जाएगा। ठीक है, तो बस आपको उसी पर जाना है और उसके बाद दोस्तों मैं आपको शो करके बताऊंगा कि आपको क्या करना होगा। तो थोड़ा सा यहाँ पर वेट कर लीजिएगा। वेट करने के बाद दोस्तों मैं डायरेक्टली आपको एक सेटिंग शो करेगा, उससे कम बनता है तो आपका सॉल्यूशन यहाँ पर हो जाएगा, लेकिन यदि उससे काम नहीं होते तो दोस्तों आपको दूसरा सॉल्यूशन भी मैं देने वाला हूँ। ठीक है, तो बस यहाँ पर ओपन हो गया है। अभी स्क्रॉल डाउन करके दोस्तों मान लीजिए आपका यहाँ पर इंस्टाग्राम कहाँ पर है, ठीक है, आपका Facebook, Facebook जो है बैकग्राउंड पे काम नहीं कर रहा है। ठीक है, जस्ट एग्जांपल के लिए मैं आपको बोल रहा हूँ, आपका कोई भी एप्लीकेशन हो सकते हैं। तो मान लीजिए कि Facebook जो है बैकग्राउंड पे काम नहीं कर रहे हैं, तो आप डेटा यूजेस पर जाइए और दोस्तों आपका बैकग्राउंड डेटा इसको इनेबल कर दीजिए। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों हालांकि सबको एक बार डिसेबल करके ऑन कर दीजिए, ये अच्छा रहेगा। यदि बैकग्राउंड डेटा ऑन है फिर भी काम नहीं करते तो आप दोस्तों इसको बंद करके एक बार ऑन करके देखिए। ठीक है, उससे भी काम हो जाएगा।
यदि background background data already off है तो जाके इसको ऑन कर दीजिएगा, इससे आपका काम बन जाएगा, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। यदि इससे फिक्स होता है प्रॉब्लम तो अच्छी बात है, यदि इससे प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होते तो दोस्तों आप जो है क्लियर डेटा कर दीजिए उस एप्लीकेशन का। क्लियर डेटा करने के बाद दोबारा से सेम जाके डेटा यूजर्स को यहाँ पर इनेबल करें, ठीक है। बैकग्राउंड डेटा आपका ऑन होना चाहिए। उसके बाद ऐप परमिशन पर जाके सारे परमिशंस अलाउ कर दीजिए। उसके बाद दोस्तों मोबाइल को रिस्टार्ट करते ही आपका बैकग्राउंड डेटा का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो बस आपको ये सॉल्यूशन यहाँ पर फॉलो कर लेना है। उसके बाद एप्लीकेशन का बैकग्राउंड डेटा का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पर एक और प्रॉब्लम भी हो सकती है आपको लॉक स्क्रीन का। यदि लॉक स्क्रीन करते ही आपका जो है इंटरनेट वगैरह पूरा ऑफ हो जाते तो उसके लिए आपको अलग से सॉल्यूशन करना होगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पर आपको ये वीडियो नहीं मिलेगा, ठीक है, आई I mean mean, इसका सॉल्यूशन नहीं मिलेगा। आपको वीडियोस मिल जाएगा हमारे चैनल पर लॉक स्क्रीन पर कैसे जो है इंटरनेट यूज़ कर सकते हैं, तो वो सब सेटिंग आपको करना होगा। क्योंकि दोस्तों ये सब सेटिंग यहाँ पर करोगे तो वीडियो और लंबा हो जाएगा, तो बोरिंग भी हो सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों हम बेसिकली बात कर रहे हैं एप्लीकेशन जो है बैकग्राउंड पे काम नहीं करने का, तो बैकग्राउंड का बैकग्राउंड का ही मैंने आपको सॉल्यूशन दिया है, ठीक है। आप चाहे तो एप्लीकेशन को रीइंस्टॉल भी कर सकते हैं यहाँ पर, ये by any chance problem solve नहीं हो पाते, ठीक है। साथ ही साथ दोस्तों आप मोबाइल सॉफ्टवेयर को भी हमेशा अपडेट करके यूज़ कीजिए ताकि इस तरह का प्रॉब्लम आपको दोबारा से कभी भी ना आए आपके मोबाइल पर। तो बस दोस्तों यही सब सॉल्यूशन जो है आपको फॉलो अप करते जाना है। तो आज के इस वीडियो पर दोस्तों बस इतना ही। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा। Thanks for watching.